अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो भाई पिटारा बाजी का एक दिन का ड्रामा, बच्चों को तैयार करना, टिफ़िन देना, नाश्ता देना, उसके बाद में तो ड्रामा ख़त्म ही हो गया। बस एक ही दिन टिफ़िन देना था, एक ही दिन नाश्ता देना था। इतनी अच्छी माँ, इतनी फ़िक्र वाली माँ, हम्म, बताती नहीं है घड़ी में कितना बज रहा है जब बच्चे स्कूल जा रहे हैं। पिटारा कितने ड्रामे करती है, एक्टिंग कभी करती है, दिखाती कभी है, क्योंकि बच्चे जब स्कूल जाते हैं ना तो तू सोई मरी पड़ी रहती है और बताती है मैं मेरी बच्चों के लिए जी रही हूँ। बच्चा काट खेलना ना बंद कर दे पिटारा, तुझे जैसी जलील औरत नहीं देखी मैंने। पहला दिन दिखा दी, टिफिन में ये बनाई वो बनाई, बच्चों को ये नाश्ता दी वो नाश्ता दी। आज का तीसरा चौथा दिन है, आप बताओ कि उसके अलावा इसने बताई कोई वीडियो बनाई कि देखो टिफिन में ये दी हूँ या ये नाश्ता कर रहे हैं, सुबह इतने बजे बच्चे उठ गए, देखो मैं उठा रही हूँ, बच्चे तैयार हो रहे हैं। नहीं ना, क्योंकि पहला दिन सिर्फ और सिर्फ कंटेंट होता है बस, बाकी फिर ये छोड़ देती है कैंटीन वालों के हवाले, जैसे घर छोड़ के रखती है और बच्चे छोड़ के रखती है, सारा कुछ है ना ये दूसरों के हवाले, क्योंकि इसको अपनी अय्याशियों से ही फुर्सत नहीं है, तो ये क्या कोई चीज़ का ख्याल रखेंगी। छाता बता रही है, छाता लेके आ गई हूँ, छाता दे रही हूँ, मलेशिया से लाए थे, बताओ छाता तक के उठा के लाई है वहाँ से, इतनी जाहिल और अनपढ़ गवार औरत है। तो छाता तलक के ये देने के लिए आ गई, दिखाने के लिए आ गई कि बच्चों को छाता दे रही, लेकिन खाना टिफिन नाश्ता वो सब देते हुए नहीं दिखाई, क्योंकि देंगी तो दिखाएंगी ना। शर्म कर ले पिटारा, थोड़ी सी शर्म कर ले। बाकी भाई पिटारा का कंटेंट तो गजब का ही है, आप लोगों को भी पता ही है। बस मतलब एक ब्लॉग में ना चार बार तो ये अपने गार्डन में घुसती है, पेड़ पौधों के पास में घुसती है कि ये देखो ये पुदीना लगा हुआ है, यहाँ पे ये कटाई करना है, यहाँ पे ये छिलाई करना है, अमरूद के पेड़ पे जानवर आके अमरूद खा रहे हैं। कितना अच्छा कंटेंट है पिटारा तेरा, बहुत अच्छा कंटेंट है, लानती कहीं की। और बोल रही है मैं मेहनत करूँगी, मेरी अम्मा ने बोली है मेहनत करो, काम तो कर ले। मेहनत मीन्स होता है कि घर का काम कर, उसकी ब्लॉगिंग कर, सिर्फ दूसरों से काम करवा के कैमरे ले लेके उनके भूतों पे डालना, ये मेहनत नहीं होती पिटारा। जरा है ना मक्कारी कम कर तू। इतना झूठ, इतना झूठ ये औरत बोलती है। अच्छा इसके जब ये लेक्चर देते खड़ी है ना कि मैं हर महीना ना डीप क्लीनिंग करती थी, पता नहीं कब करती थी, वीडियो नहीं बनाई पिटारा डीप क्लीनिंग की, एक बार की थी कराची में, वो भी अम्मा थी, अम्मा से करवाई थी इसने। पहले इतने गंदा वाला दिखाई एक वीडियो बना के, फिर डायरेक्ट पूरा क्लीन वाला वीडियो बना दी और क्या बोली मैंने की हूँ, तो वो करी थी अम्मा ने और ये जो, अ, झाड़ू वाली चुड़ैल है ना उसकी बेटी ने, उन लोग ने मिल के इसका किचन किए थे और इसने जब भी क्रेडिट खुद ले ली थी। मैं बोल रही है मैं पहले ना हर महीने डीप क्लीनिंग करती थी, कब करती थी भाई तू झूठी औरत।
इतना ठूसती है, इतना खाती है, भर भर के नाश्ता चाहिए, भर भर के खाना चाहिए, फिर बाहर जाके अलग खाने के लिए चाहिए, फिर भी बोलती है नहीं अच्छा लगता है नाश्ता, सुबह सुबह सिर्फ चाय अच्छी लगती है। पिटारा थोड़ी सी शर्म कर ले, तेरे को तो भर भर के नाश्ते चाहिए भाई, चाहे घर में हो, चाहे कोई होटल में हो, चाहे किसी के घर पे मेहमान हो, नाश्ते के बिना तो तुम लोग को चलता ही नहीं है। और इस वीडियो में बोल रही है सुबह सुबह नाश्ता नहीं अच्छा लगता है, शर्म कर पिटारा। अच्छा इतनी फनी फनी बातें करती है ना, बच्चे स्कूल गए हैं तो चलो किचन का काम समेट लेते हैं। दो चार दिन लगे हैं अपनी नॉर्मल सी रूटीन में आने से आने के लिए, और जिनकी आदत हो जाती है उनके बिना इंसान रहना सीख जाता है, टाइम लगता है लेकिन सीख जाता है, उनकी आदत छूट जाती है। ये किसके लिए भाषण दिया जा रहा था? कौसर के लिए, कि अब उसके बिना है ना सब कुछ ठीक है, उसके बिना मैं रह लूँगी। तो पिटारा ये जो भाषण तू कौसर के लिए दे रही थी, ये गोचू के ऊपर लागू नहीं होता तेरे से? गोचू के टाइम पे तो तू बोलती है उसके बिना गुजारा ही नहीं है, उसके बिना रह ही नहीं सकती, उसके बिना अटक ही जाती है। हैं, जब इतना बड़ा बड़ा लेक्चर देती है तो थोड़ा गोचू के ऊपर भी लागू करिए तेरा लेक्चर जो फालतू का था। और रही बात के रूटीन में आने की और काम समेटने की, तेरी औकात है तू रूटीन में आएंगी? तेरे इसका कोई सा भी ब्लॉग उठा के देख लो, चाहे वो घर का हो बाहर का हो या कोई भी हो, हर जगह इसका एक ही रहता है, मेरे से काम नहीं हो रहा, मेरा दिल नहीं कर रहा, मेरा दिल नहीं लग रहा। अरे भाई बंद कर दे चैनल, नहीं हो रहा तेरे से तो। लोगों के ऊपर ऐसे एहसान जताते हैं मियाँ बीवी, जैसे दुनिया के ऊपर एहसान कर रहे हैं गंदी वीडियो डाल डाल के, जिसका ना सर है ना पैर है। इसकी बातों के ऊपर हंसी आ रही थी कि इंसान जीना सीख जाता है, किसी से दिल लगा होता है ना फिर उसके बिना जीना सीख जाता है। तो सीख जा गोचू के बिना जीना। ड्राइविंग भी आती है तुझे, अब तो ऑनलाइन सब कुछ मिलता है, इतना कमाती है कि ड्राइवर भी रख सकती है, नौकर तो वैसे ही तेरे घर में है ना, तुझे क्या ज़रूरत है गोचू की? क्योंकि गोचू और कौसर के नाम से ही तो तुझे व्यूज़ आते हैं, उसके बिना तो तू फिर फ़कीर हो जाएंगी है ना। इसके लिए उन लोगों को नहीं छोड़ सकती है, लेकिन दूसरों के लिए बड़े बड़े लेक्चर है तेरे पास में। बाकी अम्मी ने कॉल की थी, अम्मी ने डांटा कि अपना काम पे फोकस करो और इन सब चीज़ों से निकलो, तुम्हारी हालत देखो क्या हो रही है, ले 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 सूख के कांटा हो गई है बेचारी, दिखती ही नहीं है, नज़र ही नहीं आती है, इतनी पतली हो गई है, इतनी बेचारी ख़राब हो गई है, तरस आता है पिटारा तेरे ऊपर, क्या हालत कर ली है तुमने, अले ले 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 पिटारा। घूम फिर के आती है मनुष्य, खा पी के आती है, अय्याशियाँ करके आती है, फिर रोना धोना करने बैठ जाती है। ना शुक्रिया औरत, घटिया औरत। बोल रही है अम्मा ने बोली क्या हालत कर ली है तुमने, जरा दिखाई नहीं तूने अम्मा की कॉल आई थी वो, हाँ झूठी कहीं की, तेरी अम्मा तो है ही पैसे की भूखी लालची और जल्लाद औरत, जो तेरे को फोन करके बोल रही है कि बेटा गंद करना क्यों बंद कर दिया, जिस्म दिखाना क्यों बंद कर दिया, करो करो पूरा फोकस करो अपने जिस्म के ऊपर, कैमरे के सामने लेकर जाओ अपना जिस्म। हाँ घटिया तेरी माँ भी और तू भी घटिया औरत।
घूम रही थी, फिर रही थी, अय्याशियाँ कर रही थी, खूब कैमरे में मुंह डाल डाल के गाने गाया जा रहा था, ब्लू है पानी पानी। तब अम्मा की याद नहीं आई पिटारा, अम्मा ने कॉल करके नहीं बोली मेरी बेटी कितनी खुश है, कितना अच्छा लग रहा है, नज़र ना लगे, ऐसे कॉल नहीं आई अम्मी की। अभी अम्मी की कॉल आ गई अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से, कब अम्मा काट खेलना है वो तुझे बहुत अच्छे से आता है, थोड़ी सी शर्म कर ले पिटारा, अम्मा को जलील करवाती है अम्मा का नाम ले लेके, जाहिल औरत। अच्छा बिल्ले को बोल रही है कि अंदर रहो, कोई ज़रूरत नहीं है बाहर भटकने की, बहुत भटक ली है, अंदर रहो। मतलब कि इसका ये तो देखो, दिमाग तो देखो कितना चलता है। जो औरत खुद अंदर नहीं रहती है, जिसको रोज़ बाहर निकलना होता है, जिसको रोज़ अय्याशियाँ करनी होती है, वो बिल्ले को सिखा रही है अंदर रहो। आके नीचे जब ये उतरी है तो ये अनीता को पूछ रही है दूध आया, दूध आ गया। मतलब इसको इतना होश नहीं है कि घर में दूध आया कि नहीं आया, घर में क्या काम हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, इसको कोई होश नहीं रहता है। दिन रात मेरे को लगता है अभी है ना पी रही है, इसके लिए ना इसको कोई होश नहीं रहता है। पीना और वो वाला काम करना, बस ये इसकी ज़िंदगी के मज़े बन गए और मकसद बन गए। दूसरों को इतनी बड़ी बड़ी बातें करेंगी, इतना झूठ झूठ बोली है ये औरत ने, ये कैबिनेट साफ कर दिया है, वो कर दिया है, बाहर की पूरी गैलरी धो के चादर बिछा के यहाँ पे बर्तन औंधे कर दिए। अरे पिटारा, सब कुछ अनीता और रमज़ान कर रहे हैं, हमने कर दिया हमने कर दिया, तू करेंगी और दिखाएंगी नहीं, इतनी तू अच्छी नहीं है पिटारा। तूने खाली छः गिलास और चार वो कप रखी ना, तो बराबर तूने कैमरा अपने बूथे पे रखी थी कि मैंने रखी हूँ, देखो मैं रख रही हूँ। और तू ये कैबिनेट साफ करे, बर्तन धोए, तू सारा कुछ साफ सुथरा करे और तू दिखाए ना, और क्रेडिट तू बराबर ले लेती है, हमने किए हमने किए। इतना लेक्चर दे रही है, किचन की डीप क्लीनिंग करना है, इतना काम बढ़ गया है, बहुत काम है बहुत काम है। भाई काम तो नौकर कर रहे हैं, तेरे को तो कुछ काम ही नहीं है। तू क्या काम करती है जो तू इतना क्रेडिट ले रही है, इतना बोल रही है। सिर्फ मुंह से तुझे बोलना है कि ये साफ करो, वो वहाँ रखो, वो वहाँ रखो, और तू इतना जैसे जता रही है, ऐसे बता रही है जैसे सारा तूने तेरे हाथ से किए। थोड़ी सी शर्म कर ले पिटारा, और काम है ना किया कर, वही तेरी ब्लॉगिंग होगी और उसी से ना लोग तुझे देखने आएंगे। जो खाली कैमरा लेके नौकरों के मुंह पे मारना, काम होते होने के बाद में जाके दिखाना और बोलना हमने किए है, घटिया औरत। और इतने ये बताई कि मेरे मायके वाले आ रहे हैं, खाना बाहर से मंगवाई हूँ। मतलब कि उन लोग अगर किचन साफ करने में लगे हुए हैं तो ये औरत से इतना नहीं हुआ कि लाओ मैं थोड़ा खाना ही बना दूँ, इसने खाना तक के नहीं बनाई। वो लोग अगर किचन कर रहे हैं ना तो खाना बाहर से आएगा, ये खाना भी नहीं बनाएंगी, ये घर का कोई काम भी नहीं करेंगी, सिर्फ आके बड़ी बड़ी बातें करेंगी कि इतना सारा काम निकला हुआ है, इतना सारा काम फैला हुआ है, ये कर देती हूँ, बच्चे चले गए तो आज किचन का काम निपटा देती हूँ। दूर पिटे मुँह तेरे मनहूस।
इसको देखो, ये बोल रही है कि मैं होश में नहीं हूँ, मेरे दिमाग से ना गम नहीं जा रहा, अम्मा कॉल कर रही है कर रही, लेकिन इसको फिल्म के सारे शॉर्ट सीन सब कुछ याद है। जाके किचन में पूछ रही है ये लाइट कौन धो दिया था, याद है रानी मुखर्जी ने वो पिक्चर में लैपटॉप धो दी थी, मतलब तेरे को वो सब सीन याद है। बस गम में इतना है कि तेरे से फिल्म का भूत ही नहीं उतरता। सबको याद है कि वो लाइट है ना रमज़ान ने धोया था, और बोल रही है कि इसको लगा कि मैं बहुत खुश होंगी, मतलब तेरे को खुश करने के लिए वो कितना काम करता है ना, और कहाँ कहाँ खुश करता है पिटारा तेरे को, कैसे कैसे खुश करता है, जरा शर्म कर ले। एक आदमी के लिए बोल रही है कि मेरे को खुश करने के लिए इसने ये किया, शर्म कर शर्म। उसके साथ तो तू ऐसे चिटकी रहती है ना कि घोंचू के साथ हमने तेरे को इतना खुश और चिटका हुआ नहीं देखे, बेशरम घटिया औरत। और अम्मा की चीज़ें गिनवा रही है, अम्मा ने ये चम्मच दे के गई, गोंचू बोल रहा है रेडियो दे के गई थी, हाँ अम्मा ने रेडियो दी थी, वो भी संभाल के रखी हूँ। क्यों वो सोने के झुमकों का जिक्र नहीं की पिटारा, जो इतने बड़े बड़े सोने के झुमके दे के गई, उसका भी जिक्र कर लेती बेशरम। उसका जिक्र नहीं करेंगी ना, क्योंकि वो सोने के थे, महंगे थे, बहुत बड़ी अमाउंट उसमें से निकलती है, तो उसका जिक्र नहीं कर रही है, रेडियो का जिक्र कर रही है। और तू बोल रही है संभाल के रखी है, जरा दिखाना तो कहाँ संभाल के रखी है तू। और इसकी अम्मा को देखो, इतने पैसे है इसके पास में, इतनी अय्याशी करती है, लेकिन हर चीज़ इसी को भर रही है, हर चीज़ इसी के अंदर भरती है इसकी अम्मा, इतनी तो वो भी दोगली औरत है। अच्छा, जब ये लेक्चर दे रही थी ना कि मैं, अ, कैबिनेट खाली करती थी, मैं हर मंथ डीप क्लीनिंग करती थी, मैं ये करती थी, तो क्या बोल रही है, अनीता रमजान जब से आए ना मेरी हेल्प कर देते हैं ना, हेल्प कर देते हैं पिटारा तेरी। हेल्प किसको बोलते हैं समझती है तेरे को, अब पता है हेल्प किसको बोलते हैं? कि उन लोग तेरे को हाथ लगा देते हैं, जैसे थोड़ा बहुत कुछ काट के देना है, थोड़ा बहुत कुछ हाथ लगाना है ना, उसको बोलते हैं हेल्प। अरे तू तो हेल्प तक के नहीं करती है उनकी, पूरा घर तूने उनके हवाले छोड़ी हुई है, चाहे यहाँ तक लग के तेरे बच्चों को तैयार करना क्यों ना हो, खाना बनाने से लेके घर की सारी जिम्मेदारी उनके ऊपर है। तू तो हेल्प बोलते हैं ना वो तक के नहीं करती है, सिर्फ कैमरा लेके जाती है, हमने ये कैबिनेट खाली कर दिया, मैंने ये कैबिनेट खाली कर दिया, लेकिन दिखाई नहीं तूने। और तू इतनी अच्छी नहीं है कि तू काम करे और दिखाए नहीं, तेरी आदत है ना, हमें बहुत अच्छे से पता है। तू चार गिलास भी अगर रखेंगी ना तो वो भी तू कैमरे में दिखाएंगी। और बोल रही है कि उन लोग मेरी हेल्प कर देते हैं। वाह पिटारा, दूर फिटे मुंह तेरे मक्कार औरत। बाकी इतिहास गवाह है, आप लोग जाके इसके वीडियो देख सकते हो। जब अम्मी सऊदी जा रही थी तब भी उसने ऐसे ही डीप क्लीनिंग की थी, जाहिर सी बात है बाद में तो ये करेंगी नहीं, इससे तो होता है नहीं, तो अम्मी से इसने डीप क्लीनिंग करवाई थी।
जब अम्मी यहाँ से जा रही थी ना तब भी, कराची से जब अम्मी सऊदी जा रही थी तब भी, मतलब जो भी जाने वाला रहता है ना, इसको पता है ना कि ये बंदा तो चले ही जाएगा, उसके बाद में फिर क्लीनिंग तो होगी नहीं, क्योंकि इसके अंदर तो वो है नहीं कि ये क्लीनिंग करे, साफ़ सफाई करे। तो ये है ना किसी के भी जाने से पहले ना उनसे डीप क्लीनिंग करवा लेती है, ताकि जो अगला आएगा ना फिर उसके आए तलक के, उसके थोड़े जूने होए तलक के, ये क्लियर क्लीनिंग मतलब रहे इसके लिए। आप लोग देख सकते हो जब ये आ, क्या नाम है, बेवड़े की लड़की, फारूक की लड़की जब इसके घर पे थी कराची में, वो भी जा रही थी ना तब भी इसने डीप क्लीनिंग करवाई थी। तो ये इसका ना पैटर्न है। और बोलती है मैंने कर दी, हमने कर दी, मैंने कर दी, हमने कर दी, झूठी कहीं की फ्रॉड औरत। अच्छा ये जब तैयबा को लेके बैठी थी पंचायत करते ना कि स्कूल में टीचर प्यार करती है, स्कूल में तुमको अच्छे से रखते हैं, ये करते हैं, इसको खुद ने अच्छे से नहीं रखी है बच्चे, खुद प्यार नहीं देती है, लेकिन इसको इतना चाहिए कि ट्यूशन टीचर प्यार दे, स्कूल टीचर प्यार दे। कमाल है नहीं इसकी भाई, हम तो नहीं कभी ऐसा पूछते क्या मिस तेरे को प्यार करती है, मिस तुम्हारा ख्याल रखती है। अब ज़रूर तूने पैसे भरी होंगी एक्स्ट्रा कि मेरे बच्चों को प्यार करो, इनको माँ की कमी नहीं महसूस होना चाहिए, क्योंकि जो असल माँ है वो तो अपनी अय्याशियों में लगी रहती है। तो इसीलिए तू पूछती होंगी ना कि मैंने पैसे भरी हूँ तो लोग काम बराबर कर रहे हैं कि नहीं, घटिया औरत। बाकी ये जब पंचायत कर रही थी ना तो वो क्लिप मैं लगाऊंगी अपने वो क्लिप वाले चैनल पे, वहाँ जाके देखना आप लोग कि कोई औरत थी जो देखी ना कि लोग बात कर रहे हैं, कैमरा ऑन है, तो वो अंदर नहीं घुसी इसके रूम के, वो दरवाजे में से ना ताक झांक ताक झांक कर रही थी। जाहिर सी बात है कैमरा बंद होने के बाद में वो औरत घुसी होंगी, मीन्स के इसके घर में एक और औरत है, लेकिन वो ना अनीता थी, ना वो हलीमा थी, ना ही तो वो रमज़ान था, क्योंकि उन लोगों के ऊपर ऐसी कोई का, कानून कायदे तो इसने लगाई नहीं है कि उन लोग आ नहीं सकते इसके कमरे में, या उन लोगों को परमिशन नहीं है कि ये कैमरा ऑन किए तो उन लोग ना आए। जाहिर सी बात है जो बंदे को इसने नहीं दिखाई है, जिसको शो नहीं करवाई है, उसी को छुपा रही होंगी ना। तो वो क्लिप मैं डालूंगी तो आप लोग देखना, मैंने जूम करके भी देखी, वो ये तीनों में से कोई भी नहीं था। मतलब कि रमज़ान, अनीता और हलीमा के अलावा भी इसके घर में कोई और था। जाहिर सी बात है कि हलीमा इन लोग है तो लोग जाने वाले हैं, तो इसने कोई और को भी रखी हुई है। और इसके घर में काम ही इतना ज़्यादा होता है, इसके बच्चे इतनी गंदगी करते हैं, इसको होश नहीं रहता है, तो दो तीन नौकरों से इसका काम तो होता नहीं है, तो इसको चार पांच नौकर चाहिए, क्योंकि अब कौसर भी तो नहीं आ रही है ना, वरना वो आके खाना बना के जाती थी। ये बात भी इसने छुपाई है कि कौसर डेली इसके घर पे खाना बनाने के लिए आती थी, जो चीज़ अनीता को रमज़ान को नहीं आती थी वो कौसर आके बना के जाती थी। देख लो कितनी घटिया औरत है ये। बाकी हाँ ये बहुत सारे काम करा रही है, कैबिनेट सही करवाना, लाइटिंग का काम, ये सारे काम करवा रही है। कहाँ तो ये रोना धोना कर रही थी, मेरे पास पैसे नहीं है, बहुत खर्चा हो गया, आने के बाद में फिर खर्चे निकाली इसने।
और एक बात और बता दूं आप लोगों को, जो इसके सपनों का महल था ना, ड्रीम हाउस, उसका काम शुरू होके एक साल होने को आया है। एक साल से उसका काम हो रहा है। और इसने मतलब ये आई थी ना जब इसने दिखाई थी, उसके दूसरे चौथे दिन से ही काम शुरू हो चुका था। और उसकी मैं चाहिए ना तो प्रूफ वीडियो भी लगा दूंगी कि वो घर का इसका काम है ना शुरू हुए तकरीबन आठ नौ महीना या दस महीना होने को आ गया है। और इसने है ना जो क्लिपें लगाई है ना बीच बीच में कि अभी तलक वो वैसे ही पड़ा है वैसे ही पड़ा है, तो नहीं वैसे ही नहीं पड़ा है, ये पता नहीं कोई और जगह का बनाई थी या पुराना क्लिप बना के रखी थी ताकि बीच बीच में लोगों को बेवकूफ़ बना दूंगी दिखाने के लिए कि अभी तलक काम नहीं शुरू हुआ है, लेकिन इसका अच्छा खासा काम शुरू हो गया है। तो मुझे ऐसा लगता है कि ज़्यादा नहीं थोड़े ही दिनों में ये वहाँ पे शिफ्ट होएंगी। इसके लिए ये घर का काम पूरा कंप्लीट कर रही है ताकि रेंट पे देने के लिए ना इसको आसानी रहे, मुझे ऐसा लगता है। बाकी देखते हैं ये वहाँ पे कब तलक के शिफ्ट होती है। जहाँ तलक के मेरे को आइडिया है तो ये कभी भी ऐसे ड्रीम हाउस में शिफ्ट नहीं होएंगी। ड्रीम हाउस में अगर ये शिफ्ट होती है ना तो इसको फिर सिंपैथी वगैरह नहीं मिलेंगी, फंड नहीं मिलेंगे, ये सब सोच के ना ये औरत ज़रूर गेम खेलेंगी। बट जो भी है देखते हैं क्या होता है। बाकी इसने बताई मेरे मायके वाले आ गए, मेरी भाभी आ गई है बहुत सारा सामान लेके। जब ये जाती है ना तो इसके हाथ में कुछ भी नहीं होता है, लेकिन हाँ उन लोग जब आते हैं ना तो इस फ़कीरनी के लिए खूब भर भर के सामान लेके आते हैं। समझ नहीं आता है कि इस फ़कीरनी को क्या ज़रूरत पड़ी है इतना फ्री का लेने की, हर बार लेने की। फिर रोते रहती है मेरे ख़ानदान वाले मुझे पूछते नहीं है, मैं अकेली हूँ, मैं तन्हा हूँ, मुझे कोई देखने वाला नहीं है, मुझे कोई पूछने वाला नहीं है, मुझे कोई लेने देने वाला नहीं है। वाह पिटारा। तो ये जो भर भर के गोनी भर भर के आता है ये क्या है? हाँ बेशर्म की तरह ले भी लेती है घटिया औरत। बाकी फिर ये उससे पूछ रही है, तैयबा को बोल रही है देखो मामी आई है तुम मिली? तो वो बोल रही है मैं तो सबसे कब का मिल ली, मतलब कि पूरा प्री प्लान था। ये ऊपर थी, उन लोग आए, बच्चे लोग ने मिल लिए, फिर ये नीचे उतरी, फिर इसने कैमरा ऑन की, उनको बोली कि घर में से निकलो और रिटर्न तुम लोग अंदर आओ ताकि ना मैं वीडियो बनाऊं। मतलब कितना प्री प्लान ड्रामा करती है ये औरत। फिर उन लोग, इसका कैमरा ऑन था, उन लोग घर के अंदर घुसे, आ गई भाभी ऐसे कर रही है। अरे भाई खोल दी ना तेरी पोल तो तैयबा ने कि मैं तो कब से मिल ली सबसे, कैसे मिल ली वो? हाँ जब तू एंट्री करवा रही है कैमरे में तो कैसे मिल ली फिर? जाहिर सी बात है ना जो मैंने बोली वही सीन हुआ होगा। और ये पूरा प्री प्लान करके उनको घर से वापस निकाल के फिर से एंट्री करवा रही है। बहुत ज़्यादा ही ना ये शातिर औरत है। अच्छा अब ये nazzo क्यों आई है?
वो दो लड़कियों को साथ में लेके आई है, क्योंकि अब डीप क्लीनिंग तो हो गई किचन की। एंड में इसने बोली है किचन दिखाऊंगी, डीप क्लीनिंग हो गई है। तो अब आजकल में रमज़ान और अनीता चले जाएंगे, तो न्यू नौकरानी की ज़रूरत है इसको। तो इसके लिए ना इसने इकरा को और झाड़ू वाली चुड़ैल की दूसरी बेटी है फौजिया, उसको बुला लिए। अब ये दोनों इसके घर में नौकरानी बन के रहेंगे, इसके घर का काम करेंगे और ये दोनों टांगे उठा के ना चार बजे तक छः बजे तक के सोएंगे। उन लोग इसके बच्चे भी संभालेंगे, घर का पूरा काम भी करेंगे। हालांकि मेरे को नहीं समझ आता है कि ये झाड़ू वाली चुड़ैल बेशरम घटिया औरत क्यों अपनी जवान बेटियों को छोड़ती है, क्योंकि गोचू की भी नीयत कोई अच्छी नहीं है, गंदी नीयत का आदमी है वो। और ये लोग देखो अपनी अपनी बच्चियों को छोड़ देते हैं। इन लोग है ना बस बेटियों को पैदा ही इसलिए करते हैं ताकि उनसे ना पैसे कमा सके। इन लोगों को शर्म हया नाम की ना चीज़ नहीं है घटिया औरतों को। तो भाई ये दोनों जो छोड़ने आई है, ये आई है ना लंबी नाक की चुड़ैल झाड़ू वाली, ये आई है इन दोनों को छोड़ने के लिए और नौकरानी बना के रखेंगी पिटारा। फिर जब ये अनीता रमज़ान वापस आएंगे या कोई उनके जैसा नौकर मिलेगा ना, फिर ये दोनों की छुट्टी करके इनको वापस भेजेंगे। शर्म नहीं आती है ना पिटारा तेरे को ऐसे ख़ानदान वालों को, रिश्तेदार को नौकर बना के रखने के लिए, बेशर्म घटिया औरत। अब उसको रखेंगी और थोड़े दिन में बोलेंगी इसका पूरा खर्चा हम उठाएंगे, इसकी शादी हम करवाएंगे, इसका ये कर देंगे वो कर देंगे। फिर शादी के टाइम पे देंगी अपना पुराना फर्नीचर फर्नीचर, जैसे इसने फातिमा के टाइम पे की थी। कितनी बड़ी बड़ी बातें करती थी, हम इसका दहेज ले रहे हैं, हम इसका दहेज जमा कर रहे हैं, हम इसकी शादी करवाएंगे, सारा कुछ मेरे सर पे है। बाद में क्या दी, अपना पुराना फर्नीचर फर्नीचर दी, उसके अलावा कुछ भी नहीं दी। और ये झाड़ू वाली चुड़ैल बेशरम दल्ली औरत फिर भी आके इसका दरवाजे पे इसके पैर चाटती है। और मेहमान आते हैं तो पकाना या शरबत बनाना या चाय बनाना अनीता रमज़ान करते हैं, लेकिन ये क्या करेंगी, ट्रे उठा के ना भागती है देने के लिए, ताकि कैमरे में दिखे कि देखो कितनी सेवा करती है, कितनी अच्छी औरत है, कितने अच्छे दिल की है। घटिया औरत हर एक चीज़ को प्री प्लान करती है। ये तेरी डेली की रूटीन है पिटारा, हाँ, प्री प्लान ड्रामे करने वाली दगाबाज घटिया औरत। और फिर एंड में इसने दिखाई कि बच्चे है ना इसके गोंचू से चिपक के सोए हुए, मतलब दिखाना चाहती है कि बेचारे मेरे बच्चों का ना हक छीन लिए कौसर ने, देखो मेरे बच्चे कितना प्यार करते हैं, उनका बेड है लेकिन वहाँ नहीं सोते, गोंचू के बिना रह नहीं सकते। लेकिन पिटारा एक बात बता, तू तो बोलती है कि गोंचू यहाँ सोता ही नहीं है, तो फिर ये गोंचू यहाँ पे क्यों पड़ा है गेंडा? हम्म, ये मरी हुई लाश की तरह यहाँ पे क्यों पड़ा है? यहाँ पे फिर ये वाला इंसाफ भी होना चाहिए कि एक दिन तेरे पास एक दिन उसके पास। अगर के तू ये जताना चाहती है एक रात इधर एक रात उधर वाला हिसाब में ये गोंचू यहाँ मरा पड़ा है, तो फिर दिन का भी तो यही कानून बनाना कि पूरा दिन एक दिन वहाँ रहेगा, पूरा दिन एक दिन यहाँ रहेगा। दिन में तो वो तेरे ही पास रहता है, लेकिन रात का तूने हिसाब किताब बना के रख दी है कि एक रात यहाँ एक रात वहाँ रहेगा। क्यों पिटारा, ये कानून कैसे बनाई है तूने, ये दोगलापना क्यों?
उसके छोटे बच्चे को ज़रूरत नहीं है बाप की, बस तेरे ही बच्चों को ज़रूरत है। फिर पिछली बार की तरह बच्चे दिखा दिखा के सिंपत्ति ले रही है। सुधर जा पिटारा, सुधर जा। ऑडियंस को तो तू बेवकूफ़ बना लेंगी, लेकिन ऊपर वाले की जो तेरे को पड़ रही है ना, उससे नहीं बच सकती तू ये घटिया हरकतें कर करके, समझ आई? बाकी क्लिप वाले चैनल पे मैं क्लिप लगा दूंगी, आप लोग जाके देखना और कमेंट करके ज़रूर बताना आप लोगों को क्या समझ में आया। और इस वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी ये भी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।